प्रिये विद्यार्तियों मैं आप लोगों का बी एसी पाड़ फस्ट बॉटनी के सेकंड पेपर में क्लासिफिकेशन के उपरपन अध्यिन करें में आपका स्वागत करता हूँ आप लोगों को मैं पिछली क्लास में वर्गी करण के अंतरगत हिपेटिक उपसीडा और एंतोसिरोटोपसीडा के बारे में बताया था आज हम जो सबसे विख्षित क्लास है ब्राइफ फाइटा की उसके बारे में हम डिसकस करेंगे उसके अंतरगत ब्राइबशिडा की अंतरगत तीन सब क्लासेड के अंतरगत डिवाइट किया गया है पहली जो सब क्लास है वह स्फेगनेडी दूसरी है एंड्रियोगी दूसरी ब्राइडी इसी प्रकार से इन में पहली जो ओलर है स्फेगनेल्स एंड्रियल्स और फिनेरेल्स है आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि जब हम विकास के दौर्प विकास के तहट इवल उसने ट्रेंट्स में हम देखते हैं तो ब्रायफाइटा में प्रारंभी के रूप से जैसे रिक्षिया है रिक्षिया एक एसाफ होदा है जिसके अंतरगत जो थेलस होता है वो जड़ तना पत्ति में विवेदित नहीं होता लेकिन इसके अंतरगत डौर्सल और अपाक्स और अभेक्स यह जो सत्ह होती है तो जो अपाक्स सत्ह है जिसको हम डौर्सल सफेर करें यह जो डौर्सल सफेर में ने में प्राइटे इसी प्रकार से रिक्षिया, रिक्षिया से मार्केंशिया, फिर मार्केंशिया के बाद लिवर्वर्ट्स, लिवर्वर्ट्स से होन्वर्ट्स का विकास हुआ और होन्वर्ट्स से जो मसाई है और जो ब्राइफायटा के जो विक्षित पोध हैं उनका विकास हुआ तो आज ह जो संपूर्ण विश्व में ब्राइब सीटा के जो पौदे जो चारों तरफ हे लेवे हैं उनने उनकी लक्षनों के आदार पर उनकी बाही आकारी की आंत्रिक आकारी की और संद्रसनात्मक के आदार पर उनका वर्गी करन करेंगे और वर्गी करन के साथ ही उनके लक्षनों पाई जाती है इस वरक्के पोदे विवित प्रकार के नम आवासे इस्तलों नम मिट्टी गिली चट्टानों वरक्षों के तनों आधी पर पाई जाते हैं युगमकोद वित पोदे की दो अवस्ताएं होती है पहले प्राइमरी प्रोटो निमा और दूसरा परणिल अवस्ता जो प्राइमरी प्रोटो निमा है ये अवस्ता सयान होते हैं प्रोस्ट्रेट होते हैं वीशर्पी होते हैं साखित होते हैं और तंतु द्वारा वीरुपि इसमें जन्ञामों का विकास नहीं होता, जो पर्णिल अवस्ता होती है। पादब का जो गोड़ी होती है वो वूर्द होता है बेलनाकार अक्स तता पत्तियों से निर्मित होता है अक्स के चारों और पत्तियां सरपिल करम में विन्यसित होती है इस अवस्ता में जननांगों का निर्मान होता है पर्णिल गेमिट ओफाइट वूर्द वूर्द अक्स पत्तियां और मुलावासों में विवेदित होता है, मुख्यक्स साखित या साखित होती है, पत्तियां छोटी सरल वरंती होती है, इनके जो उपांते हैं आचिनकोर या दंतुर होते हैं, अधिकांस वन्सों में एक सूस्पस्ट मद्दे सिरा होती है, मुलावास बव कोशिकिये पाई जाते हैं, साखित होते हैं, इनमें कोशिकाओं के बीज बीच में तिर्यक पट पाई जाते हैं, ये जो थेलो फाइटा में, जो कारा में भी ऐसा लक्षन पाया जाता है, अक्स के आंत्री कुत्तक में, केंद्रे चालनक सेत्र तता प्रजितिये कोर्टेक्स में भी विवेदित होते हैं, पत्तियां केवल एक कोशी के मोटी होती है, काईक जनन, खंडन, पर्णिल साकाओं भूस्तारी, प्रथम तंतु के साकन, कुछ जेमी या अपाती शिकागरों द्वारा होता है, नर्तता मादा जननाओं के सिर्ष पर समों में विख्षित होते हैं, पोदे डायोसेस या मोनोसेस होते हैं, पूधानी सवरंत गदाकार होती है, इस वरक्की पूधानिया, हिपे साबिक या सरपिल रूप से कॉंडलित होते हैं, इस त्रिधानिया सेवरंत, हिपेटिक ओपसिटा की तुल्ना में इस वरक्के सदस्यों में इस त्रिधानिक ग्रीवा अधिक लंबी होती है, जिसके लंबाई लगवक 40-50 कोशी के हो जाती है, या जो इसका वेंटर या जो कैपसूल में विवेदित होते हैं, सीटा लंबा होता है, जो कैपसूल को गेमिटरोफिटिक उत्तक से उपर उठा लेता है, और जिससे बीजानों की प्रकीनन, जिससे बीजानों का प्रकीनन सरल हो जाता है, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जो इनके कैपसूल होते हैं, इनके जो विख्षित कैपसूल, अर्थार्थ जो ब्रायफाइटा है, ये ब्रायफाइटा का सबसे महित्तोपूण जो क्लास है और इस क्लास में अनेक बंदेक सेत्र पाई जाते हैं यह जो कैपसूल है ब्राइफाइटा में जो ब्राइफसीडा जो क्लास है इसमें जो कैपसूल जो पाई जाते हैं यह कैपसूल जो बीजानुद भिद है यह बीजानुद भिद कैपसूल के रूप में पाई जाता है और इसकी टिपिकल संद्रसना होती है, केपसूल, अनेक बंदेक सेत्रों, जैसे केपसूल वाल, ओपरकुलम, प्रचद या पैरिस्टोम, पैरिस्टोम में एक ऐसी संद्रसना होती है, जो अंगलियों के समान, बाहर की तरफ दातों की जैसी संद्रसना है, निकली हुई रहती है, तता कॉलूमेला यह जो फर्टाइल, आर्चिस्पोरियल या फलत परप्रसुतक में विबिदित होता है यह जो अपरकूलम है पैरिस्टोम है इनका जो मेहत्वकून जो कार्य होता है यह जो बिजानों बिद में कैपसूल में बनने वाले जो स्पॉर्स हैं यह स्पॉर्स का जब यह मेच्वर हो जाता है कैपसूल तो यह यह संद्रस्ता है जो बीजानों को बाहर फेकने में और इसके जो बीजान केपसूल का जो इस पूठने उस पूठन के अंतरका साहिक होते हैं इस फेकनम को अपवाद शुरूप छोड़कर अन्य सभी वंसों में कैपसूल के अर्थात पेरिस्टोम तंतों के आदर्ता से समद्ध आदर्ता के समय जब जैसे आदर्ता जादा होती है तो उस समय फेल जाते हैं और जब आदर्ता कम होती है वातावरण में तो यह सिकूड जाते हैं तो इनके यह जो कैपसूल का प्रस्पूटन में हैं यह महतोपूण योगदान निवाते हैं और थात यह साहिता करते हैं बीजानू अंकुरितोंकर प्रात्मिक प्रौटोनीमा बनाते हैं तता गेमाशिक की जो अवस्ता होती है ये जो यए जो प्रथम अवस्ता जैसे ही इसपोर्स डिस्परसल invite होता है और जर्मेनेट होने के प्लांट हुआ तो नर और मादा जन्नांग दोनों एक ही थेलोस पर बनते हैं और एदी डायोसिस प्लांट हुआ तो आर्चीगोनियम एक प्लांट पर बनती है और एंथ्रीडियम दूसरे प्लांट पर बनते हैं आपस में जब दोनों एंथ्रीडियम और आर्चीगोनियम से विभाजन होते हैं और विभाजन होने के प्रसाद यह capsule को जनम देते हैं अर्था-अर्थ हम ये मानते हैं कि प्रारभ्य कि जो ब्राहिप हाइट से उनमें capsule जो होता है अर्था भीजानौत बिद्ध जो होता है ये गेविट ओफ हाइट के वपर निरबर होता है जबकि दीडे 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 जीसे हम लिवरवाट से नहीं हों वर्हाण से जीसे हम भ्रायब सित्रा के पर्षा इंतरगत बढ़ते हैं تو इसमें जो कैपने होता है विजानुत बैध ह болगत बी, उस बीजानुत के शोंध के inततरगत करते हैं लेकिन बाद में जब भीजानों बिदे ये अपने आप युगमकोद बिदे के उपर निर्बढ नहीं रहता और अपना स्वहिम कौसर करना भी प्राहरम कर देते हैं इस प्रकार से आप लोगों को मैंने यह क्लासिपीकेशन के विश्तिरित मैंने पढ़ाया है आप लोग इसको परे और देहां जिसको सो